नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज नवरात्रि का पहला दिन है। आज से नव दिवस तक हम माता रानी की आराधना करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आपको कौन से दिन माता रानी को कौन से फूल अर्पित करना चाहिए, जिससे कि माता रानी आपसे प्रसन्न रहे और अपनी कृपा हमेशा आप पर बनाए रखे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो दोस्तों, माता रानी का पहला दिन है आज। माँ शैलपुत्री माँ की आराधना की जाती है। इस दिन माँ को गुड़हल अत्यंत प्रिय है। इस फूल को चढ़ाने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। पांच पंखुड़ी पंचतत्व का प्रतीक माना जाता है। वहीं गुड़हल के फूल में पृथ्वी तत्व प्रधान होता है। इस फूल को चढ़ाने से देवी की आपको विशेष कृपा मिलती है। दूसरा दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा में मोगरे का फूल या सफ़ेद रंग का फूल चढ़ाना काफ़ी ज़्यादा शुभ माना जाता है। सुख समृद्धि व खुशहाली की कामना हेतु माता रानी को ये फूल अवश्य अर्पित करें। मोगरा या चमेली का फूल जो है माँ को आप अर्पित, जो फूल है ये मासूमियत, सुंदरता और दयालुता का प्रतीक माना जाता है। माँ को तीसरे दिवस चंद्रघंटा माता की पूजा की जाती है। इस दिन आप माता को कमल या शंख पुष्प चढ़ा सकते हैं। ऐसी मान्यता है कि फूल से पूजा अर्चना करने से देवी माँ बहुत अत्यंत प्रसन्न होती हैं और आपके सभी पापों से मुक्ति भी दे देती हैं। ऐसा कहा जाता है कि इन फूलों से माँ की पूजा करने से जीवन में सफलता प्राप्त होती है। चौथे दिवस माता कूष्मांडा की पूजा की जाती है। इस दिन आप माता को चमेली या पीले रंग के फूल आप अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि माता को ये फूल अत्यंत प्रिय है। चौथे दिन का पूजा में इन फूलों का इस्तेमाल अवश्य कीजिए। इससे आपकी पूजा करने पर माँ के आशीर्वाद से लंबी आयु और यश की प्राप्ति होती है। पांचवें दिवस आपको माता स्कंद माता की पूजा करनी होती है, जिसमें आप माता रानी को पीले रंग के फूल अर्पित कर सकते हैं। पीले रंग के फूल में आप गेंदे के फूल अर्पित कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे से आपको अवेलेबल भी हो जाएगा और गेंदे के फूल में आपको सुख, शांति और खुशी का प्रतीक माना जाता है। गेंदे के फूल चढ़ाने से माँ अत्यंत प्रसन्न होती हैं और आपको असीम सुख समृद्धि का आशीर्वाद देती हैं। छठे दिवस माता कात्यायनी की आराधना की जाती है। इस दिन लाल रंग के पुष्प या गुड़हल के फूल से करनी चाहिए। जो साधक सामाजिक स्तर पर या कार्यक्षेत्र में अच्छा करना चाहता है, उन्हें माता की पूजा करने से काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलता है।
सातवें दिन नवरात्रि के सातवें दिन माता कालरात्रि की पूजा होती है। ऐसी मान्यता है कि माता रानी को रात रानी के फूल काफ़ी ज़्यादा पसंद है। माता के इस रूप की पूजा करने से आपको भय से मुक्ति प्राप्त होती है। आठवें दिन महागौरी माता की पूजा की जाती है। इस दिन आप माता को मोगरे का फूल अर्पित कर सकते हैं। इस फूल से महागौरी की पूजा करने से माता की कृपा प्राप्त होती है और समस्त सुखों का लाभ मिलता है। नौवें दिवस, नवरात्रि के नौवें दिन माता सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। उनकी पूजा में चंपा और चमेली आदि फूलों का चढ़ाने का विधान है। इस तरीके से अगर आप माता की पूजा करते हैं तो आपको धन वैभव की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही हम आपको बता दें कि हरसिंगार जो फूल है, ये माता दुर्गा को अत्यंत प्रिय है। इसे परिजात फूल भी कहते हैं। हरसिंगार की उत्पत्ति के विषय में कथा मिलती है कि परिजात के जन्म समुद्र मंथन से हुआ था, जिसे इंद्र स्वर्ग से ले आए थे। पांडवों के अज्ञातवास के समय श्री कृष्ण ने इसे स्वर्ग से लाकर उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जनपद अंतर्गत रामनगर क्षेत्र के गांव बोरोलिया में लगाया था। हरसिंगार नाम से इसका संबंध शिव से जोड़ा जाता है। हरिवंश पुराण में ऐसा उल्लेख भी मिलता है दोस्तों कि माता कुंती हरसिंगार के फूलों से भगवान शिव की उपासना करती थी। शास्त्रों में भी ऐसा कहा जाता है कि पारिजात वृक्ष को छूने मात्र से अप्सरा उर्वशी की थकान मिट जाती थी। एकमात्र ये ऐसा फूल है जिसे तोड़ने का निषेध किया जाता है। पूजा के लिए भी गिरे हुए फूलों का प्रयोग किया जाता है। इस फूल को शरद की सूचना देने वाला फूल भी कहा जाता है, क्योंकि यह शारदीय नवरात्र के समय ही खिलना शुरू होता है। नवरात्र की पूजा में भी इसका बहुत अधिक महत्व है और माता रानी की अगर आप हर श्रृंगार से पूजा करते हैं नवरात्रि के किसी भी दिन या नवों दिन, तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इसी के साथ दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।